हमें तो बिखरना था कभी ना कभी, हवाएं ताज़ा एक झोंका लेकर आई और वो बहाना हो गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दिल्ली सल्तनत के बिखरने के बारे में। साथियों नमस्कार, मैं विनय त्रिपाठी। इससे पहले आपने हमारे लेक्चर्स में देखा कि किस तरीके से दिल्ली सल्तनत कुतुबुद्दीन ऐबक शुरू करता है, इल्तुतमिश उसको अस्थायी रूप से स्थापित करता है और अलाउद्दीन, बलबन ये सब मिलके काफ़ी ऊंचाई पर ले जाते हैं, दिल्ली सल्तनत की सीमाओं को आगे बढ़ाते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक दक्कन को जीत लेने की चाहत के साथ राजधानी स्थानांतरित करके आगे बढ़ता है। तुगलक डायनेस्टी आते आते आप देखते हैं कि एक्सटेंशन होता है बाउंड्रीज का, लेकिन उसके बाद ये जीवन में भी एक ऐसा ही फेज आता है, अर्थव्यवस्था में भी ऐसा ही फेज आता है और सल्तनत में भी ऐसा ही फेज देखने को मिलता है कि कई बार इंसान बहुत ऊंचाई पर जाता है, बहुत ऊंचाई पर जाता है और फिर वहां से उसे नीचे आना ही पड़ता है। तो वक्त आ गया था दिल्ली सल्तनत के टूटने का और हम बात करेंगे सैयद और लोदी वंश की, जहां पर आप देखेंगे कि एकदम ग्रेजुअल डिक्रीज देखने को मिलेगा आपको और देखते ही देखते दिल्ली सल्तनत सिमट जाएगी और सिमटने के साथ जो बाबर का आगमन होगा वह तेज हवाओं का झोंका होगा दिल्ली सल्तनत के लिए और बाबर का एक झटके में पानीपत का जो पहला युद्ध होगा वो दिल्ली सल्तनत समाप्त करके मुगल वंश की स्थापना करेगा। तो इस बहुत छोटे से लेक्चर में आपको ये सब कुछ पढ़ने को मिलेगा। कुछ खास बात इसमें ऐसा नहीं है, जो भी है आपकी परीक्षाओं में आना है वो इस लेक्चर में शामिल है, आप उसे समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आइए बिना समय बर्बाद किए हम आपको आगे ले चलते हैं। सबसे पहले बात होती है कि सैयद वंश, पहले सैयद वंश देखेंगे फिर लोदी वंश देखेंगे। तो सैयद वंश में सबसे पहले पूछा था कि किसने इसको शुरू किया, तो खिज्र खान 1414 से लेकर के 1421 तक इसका फाउंडर रहा है और इसके शासनकाल में जनता काफी प्रसन्न एवं संतुष्ट थी। देखिए आप जनता वाली करेंगे तो जनता प्रसन्न और संतुष्ट रहेगी, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। इसने रैयत ए आला की उपाधि धारण की थी। ये बहुत ताकतवर शासक नहीं है, इसलिए इनके बारे में कुछ खास आपको पढ़ना भी नहीं है। आपके लिए भी अच्छा है कि कम सिलेबस पढ़ करके आप एग्जाम दे दें। इसके बाद जो शासक आता है सैयद डायनेस्टी में मुबारक शाह, इसने अपने नाम के सिक्के चलवाए। तो जो शासक अपने नाम का सिक्का चलवाएगा आप ये समझना कि उसका थोड़ा एम्बिशन बड़ा हो सकता है। खुतबा भी पढ़वाया और इसका जो वजीर था वो मजीर सरवर था, मजीर सरवर उल मुल्क कहा जाता है इसको। और इसने 1434 ईस्वी में मुबारकाबाद शहर दिल्ली में बसाया था। याद रखेंगे, मुबारक शाह ने मुबारकाबाद शहर दिल्ली में बसाया था। तो आपसे पूछ सकता है कि मुबारकाबाद शहर दिल्ली के शासक ने जो बसाया था 1434 में, ये कौन था? तो मुबारक शाह खिलजी या फिर सैयद वंश का मुबारक शाह। तो आपको यहाँ पर थोड़ा क्लियर रहना है कि सैयद वंश वाला, ठीक है। इसके बाद यदि हम बात करें तो मोहम्मद शाह के बारे में बात करेंगे।
चौदह से लेकर के चौदह तक मुख्यतः ये है और चौदह से लेकर के चौदह तक यानी कि लास्ट रूलर के रूप में अलाउद्दीन आलम शाह है, याद रखेंगे। कुछ खास नहीं, इसके टाइम पर ही इसने बहलोल लोदी को अपना पुत्र मान लिया था और उसे खाने खाना की उपाधि भी दी थी बहलोल लोदी को। सारा काम, सारा प्रशासन बहलोल लोदी के माध्यम से चल रहा था, बहलोल लोदी पर ही निर्भर था, सल्तनत की सुरक्षा उसी पर निर्भर थी। तो एकदम से क्लियर था कि अगला जो शासक बनेगा वो कौन बनेगा, बहलोल लोदी बनेगा। और आप जानते हैं कि इस प्रकार से ये अलाउद्दीन आलम शाह एक बहुत ही वीक रूलर के रूप में था और इसे इसके बाद जो आता है वो लोदी वंश आता है और लोदी वंश चौदह सौ इक्यावन से चल करके चौदह पंद्रह सौ छब्बीस तक चलेगा। पंद्रह सौ छब्बीस में क्या होगा, इक्कीस इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को जो पानीपत का पहला युद्ध होगा उसमें बाबर इसको बैटल फील्ड में ही मार डालेगा और वहीं पर इसकी समाधि बना देगा ईंटों से। इसकी नहीं, मतलब जो इब्राहिम लोदी होगा उसकी, बहलोल लोदी की नहीं। और इस प्रकार से लोदी वंश क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो आपको समझना यह है, आपको समझना यह है कि लोदी वंश की शुरुआत कैसे हो रही है, बहलोल लोदी के द्वारा। बहलोल लोदी चौदह सौ इक्यावन से लेकर के चौदह सौ नवासी तक, चौदह सौ इक्यावन से लेकर के चौदह सौ नवासी तक ये Lodi dynasty का टाइम पीरियड दिखाई दे रहा है इसमें पंद्रह सौ छब्बीस तक, लेकिन बहलोल लोदी की जब बात होगी तो वो चौदह सौ नवासी तक। इसका ओरिजिनल नाम क्या होगा, बल्लू। उपाधि इसको मिलेगी कौन सी, गाजी की। याद रखने वाली बात क्या है कि इसका दो बार राज्याभिषेक होगा और इसने जौनपुर पर जो विजय प्राप्त की वो चौदह सौ चौरासी में प्राप्त की। और याद रखने वाली बात है कि जौनपुर पर विजय हुसैन शाह सरकी से प्राप्त इसने की थी, हुसैन शाह सरकी से जौनपुर इसको मिला था। इसने बहलोली नाम के सिक्के भी चलवाए थे, आप इसे भी याद रखेंगे, बहलोली नाम के सिक्के चलवाए थे। इसके बाद यदि बात करी जाए तो सिकंदर लोदी पर आपसे कुछ सवाल पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा, सबसे पहला ये पूछा जाएगा, सबसे अधिक पॉसिबिलिटी यदि है तो सिकंदर लोदी पर ही सवाल आने की है, इसीलिए आप एकदम आराम से सिकंदर लोदी को देखिए। इसका मूल नाम पूछेंगे तो निजाम खान इसका मूल नाम था और ओरिजिनल नेम निजाम खान था। एक क्वेश्चन बहुत बार बार पूछा गया है कि गुलरुखी, गुलरुखी के नाम से यह अपनी कविताएं लिखता था, यानी कि जो कंपाइलेशंस थी इसके पोएम्स की वो गुलरुखी के नाम से थी। गुलरुखी का मतलब गुलाबी चेहरा होता है। सिकंदर लोदी ने कई सारे अभियान भी चलाए, जिसमें पंद्रह सौ चार में धौलपुर मिशन नागौर को जीत लिया इसने, पंद्रह सौ सात में अवंतगढ़ को जीत लिया, पंद्रह सौ चार में इसने आगरा शहर की स्थापना करी और यही आगरा शहर पंद्रह सौ छह में राजधानी बना सिकंदर लोदी का। तो याद रखेंगे, ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है कि आगरा शहर की स्थापना किसने करी, तो सिकंदर लोदी ने करी थी और पंद्रह सौ छह में यह राजधानी बनी। आगे आप देखेंगे तो सिकंदर लोदी के जो आर्थिक सुधार हैं उसमें भूमि मापने के लिए इसने गज ए सिकंदरी की शुरुआत करी, जो कि चलता रहा पंद्रह सौ छियासी तक। बाद में गज ए सिकंदरी जो है उसको अकबर ने गज ए इलाही भी कर दिया था, ठीक है ना। इसी को गज ए सिकंदरी को ही अकबर ने क्या कर दिया था, गज ए इलाही कर दिया था। इसमें एक सवाल पूछा था कि गज ए सिकंदरी और गज ए इलाही में रेशियो क्या था, तो thirty nine is to forty one का रेशियो था, याद रखेंगे इसको। सिक्कों की बात करें तो सिकंदर लोदी ने तांबे का एक टंका चलाया था, टंका।
और इसने एक काम और किया था, वो काम यह था कि जो खाद्यान्न अनाज थे उस पर से चुंगी कर हटा दिया था और जकात भी समाप्त कर दिया था, ठीक है। धार्मिक दृष्टिकोण से देखें तो थोड़ा कठोर शासक था, और कठोर शासक है तो धर्म में क्या परिवर्तन कर रहा है देखिए। मजार पर स्त्रियों को जाने से रोक देगा, मजार पर स्त्रियों को जाने पर रोक लगा देगा। एक अनुवाद विभाग की स्थापना करेगा, ये अहम पॉइंट है। फिरोज शाह तुगलक, सिकंदर लोदी, आगे अकबर, ये ऐसे लोग दिखाई दे रहे हैं जो अनुवाद विभाग की स्थापना कर रहे हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। और अनुवाद विभाग में क्या होगा, जो संस्कृत ग्रंथ होंगे उन सबको फारसी में ट्रांसलेट किया जाएगा ताकि इस्लाम के अंदर उनको समझाया जा सके कि संस्कृत क्या है और वही बात फारसी में क्या कही जा रही है, ठीक है। हिंदू माँ का संतान था, याद रखिएगा। और 1517 में इसकी मृत्यु हो गई, और 1517 में इसकी मृत्यु के बाद जो बहलोल लोदी आया, माफ करिएगा, जो इब्राहिम लोदी आया, तो इब्राहिम लोदी 1517 से लेकर के और 1526 तक रहा। आप जानते हैं लोदी वंश का अंतिम शासक था, और मैंने आपको बताया कि 21 अप्रैल 1526 को पानीपत के पहले युद्ध में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में जो लड़ाई हुई उसमें एक भारी सेना लेकर के भी इब्राहिम लोदी हार गया और बाबर जीत गया। बाबर ने इसको वहां पर मार दिया और बाबर की जो कब्र थी, माफ करेगा, जो इब्राहिम लोदी की कब्र थी वो पानीपत के बैटलफील्ड में ही ईंटों से बनाई गई। याद रखने वाली बात एक ये भी है कि दिल्ली सल्तनत का ऐसा पहला सुल्तान था जो युद्ध भूमि में मारा गया था। तो इतनी सारी बातें आपको याद रखनी है, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि Lodi dynasty का एंडिंग और यहाँ से मुगल डायनेस्टी की शुरुआत ये आपको समझ में आएगी, एकदम क्रोनोलॉजिकल लिंक बन रहा होगा। लेकिन खास बात यह है कि आपने दिल्ली सुल्तानों को तो पढ़ा इस्लाम के उदय से लेकर के और इब्राहिम लोदी के मरने तक, मैंने आपको सब कुछ समझा दिया, बता दिया। लेकिन अब इसका जो एक इम्पॉर्टेंट पहलू है वो ये है कि दिल्ली सल्तनत के दौरान जो प्रशासनिक सुधार किए गए हैं, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन ड्यूरिंग the Delhi सल्तनत आप कह सकते हो उसको, तो वो वाला लेक्चर आपको मिलेगा अलग से, जिसमें हमने एडमिनिस्ट्रेशन की बात करी है। और एक लेक्चर आपको मिलेगा जो आर्ट एंड कल्चर का होगा, जिसमें स्पेशली बात करेंगे हम लोग आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट पर, जिसमें कुतुब मीनार से लेकर के और अढ़ाई दिन का झोपड़ा और कुव्वतुल इस्लाम और जितने भी मकबरे बने हैं वो सारे आपके जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसके बाद का जो लेक्चर आपको दिख रहा है वो क्या दिख रहा है, मुगल डायनेस्टी। तो इसके बाद मुगल डायनेस्टी पर हम लोग बात करेंगे, बाबर से शुरुआत होगी। उम्मीद करता हूँ प्रश्न आपको समझ में आते हैं, आंसर भी समझ में आते हैं जब आप हमारे कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद दूसरी किताबों से प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तो GS forum official के साथ बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।